नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल neetesh pandey में।
नमस्कार साथियों, मैं ROMESH_SIR आपके अपने YouTube चैनल neetesh pandey में आप सभी भावी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अभी तक हमने छह क्लासेस अच्छी तरीके से हैंड रिटन नोट्स के साथ कंप्लीट कर ली हैं। आज सातवीं क्लास जिसमें प्राकृतिक संपदा का संरक्षण, इस चैप्टर से कौन-कौन से क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं उनका डिस्कस कराया गया है। अगर आप वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।
चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर, प्राकृतिक संपदा का संरक्षण। इस चैप्टर से देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उन सभी का अच्छी तरीके से डिस्कस कराया जाएगा। तो देखेंगे क्या होती है प्राकृतिक संपदा। ऐसे सभी पदार्थ जो हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं, ऐसे सभी पदार्थ जो हमें प्रकृति से मुफ्त में प्राप्त होते हैं, कह सकते हैं प्राकृतिक संपदा कहलाती है। जैसे प्रकृति में विद्यमान वायु, जल, मिट्टी, पेड़ पौधे, जंतु, नदी, पहाड़, सूर्य आदि सभी प्राकृतिक संपदाएं हैं। ऐसे सभी पदार्थ जो हमें प्रकृति द्वारा प्राप्त होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? प्राकृतिक संपदा कहते हैं। चाहे वो वायु हो, चाहे जल हो, चाहे मिट्टी, पेड़ पौधे, जीव जंतु, नई नई पहाड़ियां, सूर्य, ये सभी क्या होते हैं? हमें प्रकृति द्वारा प्राप्त होते हैं। यही प्रकृति की संपदा होती है जो हमें प्रकृति के द्वारा प्राप्त होती है। यही नहीं, विभिन्न प्रकार के खनिज पदार्थ, विभिन्न प्रकार के खनिज पदार्थ जैसे पेट्रोल, तेल, कोयला, प्राकृतिक गैस, ये सभी क्या हैं? प्राकृतिक संपदाएं हैं। एक चार्ट देखेंगे, एक सारणी दी गई है, देखेंगे प्राकृतिक संपदाओं को दो भागों में बांटा गया, एक है नवीकरणीय, दूसरी है अनवीकरणीय। तो नवीकरणीय संपदाएं क्या होती हैं, अनवीकरणीय संपदाएं क्या होती हैं? तो नवीकरणीय संपदाओं का मतलब है समाप्त ना होने वाले संपदाएं, समाप्त ना होने योग्य ऐसी संपदाएं जो कभी समाप्त नहीं होती हैं। अनवीकरणीय संपदाओं में क्या है? समाप्त होने योग्य ऐसी संपदाएं जो समाप्त हो जाती हैं। समझ में आया? नवीकरणीय संपदाएं और अनवीकरणीय संपदाएं। प्राकृतिक संपदाओं को दो भागों में विभाजित किया गया है, नवीकरणीय, अनवीकरणीय। सबसे पहले अगर आपको एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि नवीकरणीय, अनवीकरणीय, या फिर ऐसे पूछ सकता है कि प्राकृतिक संपदाएं क्या होती हैं, इसके प्रकार का उल्लेख करिए, इसके प्रकारों का उल्लेख करिए। सबसे पहले आपको एक सारणी बना देनी है जिससे आपके आंसर का पूरी तरीके से पता चल जाएगा कि आपने आंसर सही दिया है या गलत दिया है। आपकी सारणी ही बता देगी कि आपका आंसर सही है या गलत है। तो प्राकृतिक संपदाएं दो प्रकार की होती हैं, नवीकरणीय संपदाएं और अनवीकरणीय संपदाएं।
नवीकरणीय समाप्त न होने योग्य और अनवीकरणीय समाप्त होने योग्य। समाप्त न होने योग्य में सूर्य का प्रकाश, वायु, जल। समाप्त होने योग्य में मिट्टी, वन, भूमिगत जल, कृषि उत्पाद और खनिज संपदा, कई सारी चीजें हैं। उसके बाद आता है खनिज संपदा जो होती है, उसमें भी दो प्रकार होते हैं कि एक तो होती है खनिज संपदा में कि जो पुनः चक्रित हो जाती है और दूसरी क्या होती है जो पुनः चक्रित नहीं होती है। बात समझ में आई? एक पुनः चक्रित हो जाती है जिन्हें आप पुनः प्राप्त कर सकते हैं, और दूसरी क्या होती है जिन्हें आप पुनः प्राप्त नहीं कर सकते, एक ही बार उनका प्रयोग किया जा सकता है। पुनः चक्रित होने वाली में सभी धातुएं जितनी भी हैं, एल्युमिनियम, तांबा, इन्हें आप दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं इनका चक्रण करके। और जिन्हें चक्रित नहीं किया जाता, जैसे कोयला है, कोयले का आप यूज करेंगे उसके बाद वह राख बन जाता है, उसका आप प्रयोग नहीं कर सकते। पेट्रोल है, बाइक में डालेंगे चलेंगे, काम खत्म। तेल है, प्राकृतिक गैस है, इन सभी को आप दोबारा से नहीं प्राप्त कर सकते हैं। ये आप सारणी बना दीजिए, उसके बाद विस्तार से थोड़ा-थोड़ा लिख दीजिए। विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक संपदाओं में सबसे पहले देखेंगे प्रकृति द्वारा उपलब्ध असीमित पदार्थों का भंडार मोटे तौर पर दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है। पहली है पुनः प्राप्त होने वाली संपदाएं, दूसरी है पुनः प्राप्त न होने वाली संपदाएं। पुनः प्राप्त न होने वाली संपदाएं। पुनः प्राप्त होने वाली संपदाओं का भी हमने सारणी में क्या लिखा था? नवीकरणीय संपदाएं। और दूसरी को क्या लिखा था? अनवीकरणीय संपदाएं। नवीकरणीय में हमने क्या देखा था? समाप्त न होने योग्य। अनवीकरणीय में क्या लिखा था? समाप्त होने योग्य। इतना आप याद रखिए सारणी कि समाप्त न होने योग्य नवीकरणीय, अनवीकरणीय समाप्त होने योग्य। फिर देखेंगे सबसे पहली हेडिंग क्या है? पुनः प्राप्त होने वाली संपदाएं। पहली हेडिंग क्या है? पुनः प्राप्त होने वाली संपदाएं। वे पदार्थ जो मनुष्य अथवा जीवों द्वारा प्रयुक्त तो होते हैं, ऐसे पदार्थ जिनका मनुष्य और जीव प्रयुक्त तो करते हैं परंतु किसी न किसी रूप में प्रकृति में पुनः लौट आते हैं। कोई भी मनुष्य है, जीव है, उनका यूज तो करता है लेकिन वह प्रकृति में पुनः लौट आते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? पुनः प्राप्त होने वाली संपदाएं अथवा नवीकरणीय संपदाएं। जैसे हवा, हवा का यूज तो करते हैं आप, बट वह पुनः वापस आ जाती है। पानी, मृदा, पौधे, जीव जंतु, समझ में आए? पुनः प्राप्त होने वाली संपदाएं।
फिर नेक्स्ट क्या है? पुनः प्राप्त न होने वाली संपदाएं। पुनः प्राप्त न होने वाली संपदाएं, इसमें देखेंगे प्रकृति में कुछ ऐसे भी पदार्थ हैं जो एक बार उपयोग होने के पश्चात समाप्त हो जाते हैं, उन्हें पुनः प्राप्त न होने वाली संपदाएं अथवा अनवीकरणीय संपदाएं कहते हैं। ऐसे पदार्थ जो उपयोग में आने के पश्चात समाप्त हो जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? पुनः प्राप्त न होने वाली संपदाएं अथवा अनवीकरणीय संपदाएं। जैसे कोयला, कोयले का आप यूज कर लीजिए, उसके बाद उसका कोई प्रयोग नहीं होता। पेट्रोल, प्राकृतिक गैस, खनिज लवण आदि, ये सारी चीजें क्या होती हैं? पुनः प्राप्त न होने वाली संपदाएं, जिनका आप प्रयोग करने के पश्चात उनका कोई मूल्य नहीं रहता है, अर्थात कह सकते हैं समाप्त हो जाती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? अनवीकरणीय संपदाएं कहते हैं। इस चैप्टर से यही दो क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि नवीकरणीय अनवीकरणीय प्राकृतिक संपदा क्या होती है, इस पर संक्षिप्त टिप्पणी दीजिए। तो उसमें आपको नवीकरणीय अनवीकरणीय मतलब इनके दोनों भागों का अच्छी तरीके से वर्णन करना है। अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। फिर अगली वीडियो में इसी चैप्टर का दूसरा भाग विलुप्त जीव, ब्रह्मांड जीवों का विलुप्तीकरण, कौन-कौन से जीव विलुप्त हो रहे हैं, कौन-कौन सी संस्थाएं उनको संरक्षण करने में उनका योग, अपना योगदान निभा रही हैं, उन सभी के, उन सभी के बारे में अच्छी तरीके से दूसरे भाग में डिस्कस कराया जाएगा। कई सारी संस्थाएं हैं। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।